हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूँगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फ़ोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप हमें WhatsApp के ज़रिए, सिगनल के ज़रिए या फिर टेलीग्राम के ज़रिए मैसेज सेंड कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायर शेप में नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स को चेक किया जाए तो आप यहाँ पर देखेंगे फिंगर्स काफ़ी अच्छी लंबाई में है। खास तौर पर इनकी जो इंडेक्स फिंगर है यह यहाँ पर हमें काफ़ी अच्छी लेंथ में नजर आएगी। आप देख सकते हैं यह इनकी इंडेक्स फिंगर है जिसको हम बृहस्पति की फिंगर भी कहते हैं। इस फिंगर का ज़्यादा लंबाई में होना नेटिव को काफ़ी अच्छी और स्ट्रॉन्ग लीडरशिप क्वालिटीज देता है। ऐसे व्यक्ति का स्वभाव थोड़ा सा ज़िद्दी रह सकता है, लेकिन ऐसे व्यक्ति दूसरों को रास्ता दिखाने वाले होते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो बृहस्पति फिंगर है, इनकी इस फिंगर यानी शनि फिंगर के लगभग इक्वल पहुंचती हुई आपको नजर आएगी। इस फिंगर का अच्छी लेंथ में होना नेटिव की लीडरशिप क्वालिटीज को तो एनहांस करता ही है, साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति की नॉलेज भी बहुत अच्छी रहती है। अगर हम शनि फिंगर की बात करें तो आप यहां पर देखेंगे शनि फिंगर यहां पर बिल्कुल स्ट्रेट है, बहुत ही अच्छी लंबाई में यह फिंगर नजर आ रही है। शनि फिंगर का अच्छी लेंथ में होना दर्शाता है कि ऐसे नेटिव बहुत ही मेहनती होते हैं, साथ ही साथ काफी डिसिप्लिन्ड होते हैं। अनुशासन प्रिय टाइप की पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की देखी जा सकती है और अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से ऐसे नेटिव जीवन में बहुत अच्छी तरक्की कर पाने में कामयाब हो जाते हैं। अगर हम इनकी सूर्य फिंगर को देखें तो यहाँ पर सूर्य फिंगर काफी अच्छी लंबाई में है। भले ही यह फिंगर हमें इनकी इंडेक्स फिंगर और शनि फिंगर से थोड़ी शॉर्ट नजर आ रही हो, लेकिन बिल्कुल स्ट्रेट सूर्य फिंगर काफी अच्छी क्रिएटिव और आर्टिस्टिक क्वालिटीज को इंडिकेट करती है। नेटिव का सोशल सर्कल थोड़ा सा कम रह सकता है इस फिंगर के शॉर्ट होने की वजह से, क्योंकि यह फिंगर हमें इंडेक्स फिंगर के मुकाबले थोड़ी शॉर्ट नजर आ रही है, लेकिन क्रिएटिव क्वालिटीज ऐसे व्यक्ति की काफी अच्छी रहेंगी। अगर हम बात करें इनकी सबसे छोटी फिंगर की, जिसको हम मरकरी की फिंगर कहते हैं, तो आप यहां पर देखेंगे इनकी जो मरकरी फिंगर है हल्की सी लो सेट हो रही है। आपको ड्रॉ करके दिखाना चाहूंगा।
अगर मैं यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ करता हूँ तो कुछ इस तरह की एक लाइन बनती हुई, जिसमें आप देखेंगे यह फिंगर थोड़ा नीचे से शुरू हो रही है, जबकि हम बाकी की फिंगर्स को देखें तो सभी फिंगर्स काफी ऊपर से शुरू होती हुई। मरकरी फिंगर का लो सेट होना दर्शाता है कि नेटिव की नेचर थोड़ी सी शाई रह सकती है, लेकिन ओवरऑल इस फिंगर की लंबाई में यहाँ पर कोई भी कमी नजर नहीं आ रही। आप देख सकते हैं यह फिंगर बिल्कुल स्ट्रेट है और अच्छी लेंथ में है। इस फिंगर का अच्छी लेंथ में होना नेटिव के कम्युनिकेशन स्किल्स को इंडिकेट करता है। काफी स्ट्रॉन्ग कम्युनिकेशन स्किल्स ऐसे व्यक्ति के देखे जा सकते हैं। साथ ही साथ नेटिव का बिजनेस एक्यूमेन भी काफी बेहतर रहता है। फिंगर्स के बीच में कुछ हल्के गैप्स आपको नजर आएंगे, जैसे इस एरिया में आप देख सकते हैं कुछ हल्का गैप इस एरिया में भी बनता हुआ। इस तरह के गैप्स होना इंडिकेट करता है कि ऐसा नेटिव काफी ज्यादा इंडिपेंडेंट नेचर का होता है, थोड़ा सा जिद्दी स्वभाव ऐसे व्यक्ति का रह सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनके सभी माउंट्स को, उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनका जो बृहस्पति यानी जुपिटर माउंट है काफी अच्छा नजर आ रहा है। यह जो एरिया है बृहस्पति का एरिया कहलाता है। अगर यह एरिया ऊपर की तरफ उभरा हुआ आपको नजर आए, यानी कि यह माउंट अगर उठा हुआ हो, तो ऐसे व्यक्ति की नॉलेज बहुत अच्छी होती है, ऐसे व्यक्ति बहुत ज्यादा स्पिरिचुअल माइंडेड होते हैं। जैसे जैसे इनकी एज बढ़ती जाती है वैसे वैसे इनकी जो इनका झुकाव है वो स्पिरिचुअलिटी की तरफ और बढ़ता जाता है। और आप यहाँ पर एक चीज और देखेंगे, इस एरिया में आपको कुछ इस तरह की रेखाएं नजर आएंगी, जो आड़ी रेखाएं जिन्हें हम लाइंस ऑफ सिंपैथी कहते हैं। ऐसी सिंपैथी की रेखाएं आपको यहाँ पर क्लियरली नजर आएंगी, जिस वजह से ऐसे नेटिव काफी ज्यादा सिंपैथेटिक स्वभाव के होते हैं। एक से अधिक इनकम के सोर्स भी ऐसे व्यक्ति के बन जाते हैं जिनके हाथ में यहाँ पर काफी सारी इस तरह की आड़ी रेखाएं नजर आए। उसी के साथ साथ आप देखेंगे कुछ रेखाएं आपको इनकी लाइफ लाइन से निकलकर ऊपर की तरफ बढ़ती हुई नजर आएंगी। कुछ इस तरह की ऊपर की तरफ चलने वाली रेखाएं यहाँ पर होना नेटिव की प्रोग्रेस को इंडिकेट करता है। ऐसे व्यक्ति जीवन में बहुत अच्छी तरक्की कर पाते हैं, इन्हें हम तरक्की की रेखाएं भी कहते हैं। अगर हम इनके शनि पर्वत को देखें तो आप देखेंगे यहाँ पर शनि पर्वत का जो एरिया है यह आपको अंदर की तरफ दबता हुआ नजर आएगा। शनि माउंट अगर दब रहा हो तो यह दर्शाता है कि नेटिव को अपने जीवन में काफी अधिक मेहनत करनी पड़ेगी। अगर हाथ में लंबी भाग्य रेखा हो तब उस मेहनत का फल भी बहुत अच्छा मिलता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं भाग्य रेखा इनके हाथ में मौजूद है। कुछ इस तरह से यह हमें ओवरलैपिंग में ऊपर की तरफ बढ़ती नजर आ रही है। इस तरह की ओवरलैपिंग्स का होना इंडिकेट करता है कि लाइफ में अप्स एंड डाउन्स भी होंगे, लेकिन इस रेखा का मौजूद होना यह दर्शाता है कि ऐसा नेटिव काफी अच्छी इनकम जनरेट कर पाने में कामयाब रहेगा।
अगर किसी व्यक्ति के हाथ में कुछ इस तरह की रेखा यहाँ से शुरू होकर सीधा यहाँ तक पहुँच जाए, ऐसी लंबी रेखा अगर किसी व्यक्ति के हाथ में हो, तब ऐसा व्यक्ति बिना मेहनत के बहुत अच्छा धन कमा पाने में कामयाब होता है। लेकिन अगर इस रेखा में हमें ब्रेक्स नजर आए, जैसे यहाँ पर आपको नजर आ रही होंगी, तो अप्स एंड डाउन्स और मेहनत जो है वो थोड़ी जीवन में अधिक रहती है। लेकिन ओवरऑल हमें एक अच्छा चिन्ह भी इनके शनि पर्वत के ऊपर नजर आ रहा है। यहाँ पर आप देखेंगे कुछ इस तरह की रेखाओं से एक फिश की आकृति बनती हुई आपको नजर आएगी। शनि पर्वत के ऊपर ऐसा चिन्ह बनना इंडिकेट करता है कि नेटिव का जो झुकाव है वो ऑकल्ट चीजों की तरफ अधिक हो सकता है। ऑकल्ट साइंसेस जैसे एस्ट्रोलॉजी है, palmistry है, टैरो कार्ड्स हैं, वास्तु है, ऐसी चीजों में इनका झुकाव रह सकता है। और अगर हम देखें इनके सूर्य पर्वत को, तो यह एरिया भी हमें हल्का सा दबता हुआ नजर आएगा बिल्कुल सेंटर से, और लंबी सूर्य रेखा का अभाव है। इस माउंट के दबने की वजह से नेटिव को यश मिलने में कमी रहती है। ऐसा व्यक्ति दूसरों की कितनी भी हेल्प कर ले, दूसरों के साथ कितना भी अच्छा बिहेव क्यों ना करे, लेकिन बदले में कोई एप्रिसिएशन और रिवार्ड नहीं मिल पाता अगर सूर्य पर्वत दब रहा हो। अगर हथेली में सूर्य रेखा लंबी हो तब जो दुष्प्रभाव है वो कम हो जाते हैं। कुछ इस तरह की लंबी रेखा अगर किसी व्यक्ति के हाथ में हो तब इसका जो रिजल्ट है वो कुछ ऑपोजिट हो जाता है। यहाँ पर हमें सूर्य रेखा नजर तो आ रही है, लेकिन कुछ इस तरह से सूर्य रेखा यहाँ पर इनकी हार्ट लाइन के ऊपर ही नजर आ रही है, जो इंडिकेट करती है कि सिक्सटीज की एज के बाद इन्हें इस रेखा का लाभ होगा और सिक्सटी की एज के बाद काफी अच्छी पहचान सोसाइटी में, काफी अच्छी रिकॉग्निशन सोसाइटी में ये बना पाएंगे। अगर हम बात करें इनके मरकरी एरिया की, यह जो माउंट है मरकरी का एरिया कहलाता है, बुध पर्वत इसको हम कहते हैं। यह एरिया उठा हुआ है जिसकी वजह से इनके कम्युनिकेशन स्किल्स काफी बेहतर रहने वाले हैं। उसी के साथ साथ ऐसे नेटिव की कैलकुलेशंस और बिजनेस एक्यूमेन भी काफी स्ट्रांग रहता है। बात करते हैं इनकी मेजर लाइंस की, तो आप यहां पर देखेंगे इनकी हार्ट लाइन के लास्ट में काफी अच्छा ट्राइडेंट का चिन्ह बनता हुआ यहां पर आपको नजर आएंगी इस तरह की तीन शाखाएं, जिन्हें हम त्रिशूल का चिन्ह भी कहते हैं। इस तरह से इनकी हथेली में एक बहुत ही अच्छा ट्राइडेंट यानी त्रिशूल का चिन्ह बनता हुआ, ऐसा चिन्ह होना व्यक्ति को बहुत ही भाग्यशाली बनाता है। ऐसा चिन्ह होने से नेटिव को समाज में काफी अच्छा मान सम्मान मिलता है। खासतौर पर जब यह चिन्ह बृहस्पति पर्वत तक पहुंच जाता है तो ऐसे व्यक्ति अपनी नॉलेज की वजह से, अपनी स्ट्रांग लीडरशिप क्वालिटीज की वजह से काफी अच्छी पहचान बना लेते हैं और यह चिन्ह नेटिव को काफी अच्छी तरक्की दिलवाता है। लेकिन अगर ऐसा व्यक्ति गलत रास्ते पर चलकर बेईमानी से धन कमाने की कोशिश करे तब जीवन में बड़ी अड़चने भी ऐसे व्यक्ति के आ सकती हैं। इसीलिए जिनके हाथ पर भी इस एरिया में त्रिशूल का चिन्ह बने या विष्णु सिंबल बने, उन्हें इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि अगर वो गलत रास्ते से बेईमानी से धन कमाते हैं तो जीवन में बहुत सारी विपत्तियों का सामना उनको जरूर करना पड़ सकता है। ओवरऑल हार्ट की लाइन काफी अच्छी नजर आ रही है, एक प्रैक्टिकल टाइप की पर्सनालिटी रहने वाली है। साथ ही साथ हार्ट की लाइन पर नीचे की तरफ जो ब्रांचेस नजर आ रही हैं, इनकी वजह से इमोशनल सेटबैक्स मिलने की संभावना भी अधिक रहती है। ऐसी ब्रांचेस अगर हार्ट लाइन पर मौजूद हो तो व्यक्ति को कई बार उन्हीं लोगों से धोखा मिलता है जिनके ऊपर बहुत ज्यादा ऐसा नेटिव ट्रस्ट करता हो। बात करते हैं इनकी माइंड लाइन की, तो आप यहां पर देखेंगे माइंड लाइन कुछ इस तरह से इनके हाथ में एक ब्रांच बाहर की तरफ निकाल कर इस तरह की शेप में नजर आ रही है। एक हल्की ओवरलैपिंग और इस डबल ब्रांच का बनना इंडिकेट करता है कि नेटिव को थोड़ी स्ट्रेस का सामना करना पड़ सकता है। ओवरऑल थोड़ी एंग्जाइटी जैसी दिक्कत का सामना भी ऐसे व्यक्ति को करना पड़ सकता है जब इस तरह से यह रेखा दोबारा से एक ब्रांच के जरिए आगे बढ़ रही हो। यहां से आप देखेंगे यह लगभग 35 और 36 के आसपास की एज में यह रेखा आगे बढ़ती हुई, जो इंडिकेट करती है कि नेटिव 35 और 6 के आसपास की एज से काफी ज्यादा एक्सट्रोवर्ट हो जाएगा और काफी प्रैक्टिकल हो जाएगा। बात करते हैं इनकी लाइन ऑफ लाइफ की, तो आप यहां पर देखेंगे इनकी जो लाइफ लाइन है वह काफी अच्छी नजर आ रही है, लेकिन लास्ट में चलकर एक हल्का सा गैप भी इंडिकेट करती हुई नजर आ रही है, जिस वजह से नेटिव को सिक्सटीज की एज के बाद थोड़ी हेल्थ रिलेटेड इश्यूज का सामना करना पड़ सकता है। यहाँ पर आप देखेंगे कुछ इस तरह की इनकी लाइन ऑफ लाइफ, जिसमें इस एरिया में आपको हल्का गैप बनता हुआ, अगर इस तरह का गैप बने तो व्यक्ति को हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम्स का सामना जीवन में करना पड़ सकता है। लेकिन ओवरऑल इनकी जो एज है वो 60 के बाद भी कंटिन्यू रहेगी, लगभग 80 के आसपास की एज इनकी जीवन रेखा दर्शा रही है, लेकिन सिक्सटीज की एज में चलकर इन्हें थोड़ी दिक्कतें, जो स्वास्थ्य संबंधी दिक्कतें हैं, उनका सामना करना पड़ सकता है। बात करते हैं इनके शुक्र पर्वत की, तो यह एरिया आपको नजर आएगा काफी उठा हुआ। वीनस का एरिया अगर उठा हुआ हो तो व्यक्ति को जीवन में हर तरह की सुख सुविधाएं मिल जाती हैं। ऐसा व्यक्ति हर तरह की लग्जरीज को एंजॉय करता है। लेकिन इस एरिया के ऊपर कुछ बारीक रेखाएं इस तरह की हॉरिजॉन्टल लाइंस अगर मौजूद हों तो नेटिव को रिलेशनशिप्स में दिक्कतों का सामना भी करना पड़ सकता है। अगर हम बात करें इनके चंद्र पर्वत की, तो आप यहां पर देखेंगे जो चंद्र पर्वत का एरिया है काफी क्लियर है, कोई भी नेगेटिव चिन्ह यहां पर हमें नजर नहीं आ रहा। कुछ बारीक रेखाएं आपको इस तरह से ऊपर की तरफ चलती हुई नजर आएंगी, जिस वजह से लंबी दूरी की यात्राएं करने का मौका व्यक्ति को जीवन में कई बार मिल सकता है। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पर मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।